Welcome our YouTube channel Gs with ashu. दोस्तों bpsc पीटी के लिए सेट नंबर आठ लगाते हैं, जो क्राउन की practice set से ली गई है। सेट नंबर एक से सात तक करा दिया गया है। जो लोग नहीं देखे हैं तो वो प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। जो लोग बिहार दरोगा मेंस सीडीपीओ की तैयारी कर रहे हैं तो वो लोग भी सेट लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, वैदिक देव मंडलम में निम्न में से कौन देवता युद्ध का देवता माना जाता है? तो दोस्तों देवता युद्ध का देवता माना जाता है इंद्र को। ऑप्शन बी हो जाएगा सही। ऋग्वेद में कुल देवताओं की संख्या तैंतीस बताई गई है। इनमें इंद्र, अग्नि, वरुण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्थान है। ऋग्वेद काल में सबसे महत्वपूर्ण देवता इंद्र है, जो युद्ध और वर्षा के देवता हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बुद्ध की 80 फुट बड़ी प्रतिमा जो बोध गया में है, किसके द्वारा निर्मित की गई थी? तो दोस्तों बुद्ध की 80 फुट बड़ी प्रतिमा जो बोध गया में है, निर्मित की गई थी जापानियों के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं, यापनीय किसका एक संप्रदाय था? तो दोस्तों यापनीय संप्रदाय था जैन धर्म का। यापनीय संप्रदाय का संबंध जैन धर्म से है। यह जैन धर्म की दिगंबर संप्रदाय के द्वारा शुरू हुई थी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, राजकुमार जो अपने पिता की मृत्यु के लिए उत्तरदायी था। तो दोस्तों वह राजकुमार है अजातशत्रु। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बुलंदी बाग प्राचीन स्थान था। तो दोस्तों बुलंदी बाग प्राचीन स्थान था पाटलिपुत्र का। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगास्थनीज भारत में किसके दरबार में आए थे?
तो दोस्तों, मेगास्थनीज भारत में चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए थे। अगला प्रश्न देखते हैं, ब्राह्मी लिपि को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? तो दोस्तों, ब्राह्मी लिपि को सर्वप्रथम पढ़ा था जैन प्रिंसेप ने। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, पंदोक सन्निरोधे पंदोक सन्निरोधे मौर्य प्रशासन द्वारा लिया जाने वाला जुर्माना था। तो दोस्तों, पंदोक सन्निरोधे मौर्य प्रशासन द्वारा लिया जाने वाला जुर्माना था सड़क पर कीचड़ फैलाने पर। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित राजाओं में से किसका जैन धर्म के प्रति भारी झुकाव था? तो दोस्तों, वह राजा था खारवेल, जिसका कि जैन धर्म के प्रति भारी झुकाव था। कलिंग राज वर्तमान उड़ीसा में स्थित था। यहाँ का प्रसिद्ध वंश चेदी वंश था, जिसका प्रसिद्ध राजा खारवेल थे। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, गुप्तकालीन रजत मुद्राओं को क्या नाम दिया गया था? तो दोस्तों, गुप्तकालीन रजत मुद्राओं को रूपक नाम दिया गया था। गुप्तकालीन चांदी के सिक्के सर्वप्रथम चंद्रगुप्त द्वितीय द्वारा शक विजय के उपलक्ष्य में जारी किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत में सबसे प्राचीन विहार कौन सा है? तो दोस्तों, भारत में सबसे प्राचीन विहार है नालंदा विहार। नालंदा विश्वविद्यालय प्राचीन भारत में उच्च शिक्षा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण और विख्यात केंद्र था। बिहार के नालंदा जिले में यह स्थित था। यहाँ दस हजार छात्रों को पढ़ाने के लिए दो हजार शिक्षक थे। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, चोलों की राजधानी थी। तो दोस्तों, चोलों की राजधानी थी तंजोर। अगला प्रश्न देखते हैं, स्वप्नवासवदत्ता के लेखक कौन थे? तो दोस्तों, स्वप्नवासवदत्ता के लेखक थे भास। अगला प्रश्न देखते हैं, दिल्ली का प्रथम मुस्लिम शासक कौन था? तो दोस्तों, दिल्ली का प्रथम मुस्लिम शासक था इल्तुतमिश। अगला प्रश्न देखते हैं। विजयनगर साम्राज्य की वित्तीय व्यवस्था का मुख्य विशेषता क्या थी? तो दोस्तों, विजयनगर साम्राज्य की वित्तीय व्यवस्था की मुख्य विशेषता थी भू राजस्व। अगला प्रश्न देखते हैं। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शिष्य थे? तो दोस्तों, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती शिष्य थे ख्वाजा उस्मान हारूनी के। ऑप्शन डी हो जाएगा सही। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का मजार अजमेर शहर में है और इनका जन्म हुआ था एक हजार एक सौ बयालीस ईस्वी में। अगला प्रश्न देखते हैं। दो अस्वा एम सी अस्पा प्रथा किसने शुरू की थी? तो दोस्तों, दो अस्पा एम सी अस्पा प्रथा शुरू की थी जहांगीर ने। अगला प्रश्न देखते हैं। किस सिख गुरु के द्वारा सिखों को खालसा में रूपांतरण किया गया था? तो दोस्तों, खालसा में रूपांतरण किया गया था गुरु गोविंद सिंह के द्वारा। गुरु गोविंद सिंह सिखों के दसवें एवं अंतिम गुरु थे। इसके बाद गुरु ग्रंथ साहिब को गुरु मान लिया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। भारत में 1613 ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? तो दोस्तों, भारत में 1613 ईस्वी में अंग्रेजों ने पहली फैक्ट्री स्थापित की थी सूरत में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। लॉर्ड डफरिन के वायसराय काल की एक महत्वपूर्ण घटना क्या थी? तो दोस्तों, लॉर्ड डफरिन के वायसराय काल की एक महत्वपूर्ण घटना थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर अठारह ईस्वी में की गई थी। वायसराय के रूप में लॉर्ड डफरिन का कार्यकाल था अठारह से लेकर अठारह ईस्वी तक।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, मानव बलि प्रथा का निषेध करने के कारण अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाली जनजाति का नाम क्या था? तो दोस्तों, मानव बलि प्रथा का निषेध करने के कारण अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाली जनजाति का नाम था खोंड। खोंड जनजाति ने अठारह से लेकर अठारह सौ छप्पन ईस्वी तक विद्रोह किया था। इस आंदोलन का नेतृत्व चक्र बिश्नोई ने किया था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार किसने शुरू किया था? तो दोस्तों, अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार शुरू किया था तारकनाथ दास ने। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रार्थना समाज संस्था के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों, प्रार्थना समाज संस्था के संस्थापक थे महादेव गोविंद रानाडे। केशव चंद्र की प्रेरणा से महाराष्ट्र में अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में प्रार्थना समाज की स्थापना हुई थी। इसके प्रमुख संस्थापक थे डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग एवं महादेव गोविंद रानाडे। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सत्ताईसवां अधिवेशन किस स्थान पर हुआ था? तो दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सत्ताईसवां अधिवेशन हुआ था बांकीपुर में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सत्ताईसवां अधिवेशन 1912 ईस्वी में बांकीपुर में हुआ था। इसकी अध्यक्षता आर एन मधोलकर ने की थी। इस अधिवेशन में ए ओ ह्यूम को कांग्रेस का पिता कहकर संबोधित किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नांकित में से वह कौन व्यक्ति था जिसने विदेश में गणतंत्रात्मक सरकार की स्थापना की थी? तो दोस्तों, विदेश में गणतंत्रात्मक सरकार की स्थापना की थी महेंद्र प्रताप ने। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम किस किसान आंदोलन में भाग लिया था? तो दोस्तों, महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम चंपारण किसान आंदोलन में भाग लिया था।
भारत में गांधी जी ने पहला सत्याग्रह का प्रयोग 1917 ईस्वी में चंपारण में किया था। यह सत्याग्रह तीन कठिया प्रणाली के विरुद्ध किया गया था। इसमें किसानों से अवैध वसूली किया गया था। दूसरा सत्याग्रह दोस्तों 1918 ईस्वी में अहमदाबाद के एक सूती वस्त्र मिल के मजदूरों को कम मजदूरी मिलने के विरुद्ध किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं। गांधी जी ने जिस विदेशी पत्रकार को दांडी मार्च के समय अपने साबरमती आश्रम में ठहराया था, वह कौन था? तो दोस्तों वह था वेब मिलर। वेब मिलर एक अमेरिकी पत्रकार और युद्ध संवाददाता थे। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, श्री नरसिंह नारायण क्या थे? तो दोस्तों श्री नरसिंह नारायण थे एक समाजवादी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत छोड़ो का नारा किसने दिया था? तो दोस्तों भारत छोड़ो का नारा दिया था यूसुफ मेहर अली ने। अगला प्रश्न देखते हैं, आज़ाद हिंद फौज के अधिकारियों के उनके लाल किला में चल रहे मुकदमे में उनके पक्ष से निम्नलिखित में से किसने वकालत की थी? तो दोस्तों आज़ाद हिंद फौज के अधिकारियों के उनके लाल किला में चल रहे मुकदमे में उनके पक्ष से वकालत की थी सर टीबी सप्रू ने। नवंबर 1945 में आज़ाद हिंद फौज के सिपाहियों पर लाल किले में मुकदमा चलाया गया था, जिसमें बचाव पक्ष के प्रसिद्ध वकील थे कैलाशनाथ काटजू, सर तेज बहादुर सप्रू, जवाहरलाल नेहरू एवं भूलाभाई देसाई। अगला प्रश्न देखते हैं, अगस्त 1947 में स्वतंत्रता दिवस के समारोह में निम्नलिखित में से कौन नेता कभी सम्मिलित नहीं हुए थे? तो दोस्तों वह नेता थे महात्मा गांधी। गांधी जी स्वतंत्रता दिवस के समारोह में भाग नहीं लिए थे क्योंकि भारतीय स्वतंत्रता विधेयक उन्नीस सौ सैंतालीस से वे सहमत नहीं थे। इनकी इच्छा के विरुद्ध भारत का विभाजन हुआ था।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? तो दोस्तों स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल था श्री राजगोपालाचारी। श्री राजगोपालाचारी जिसे राजा जी के नाम से भी जानते हैं, वे स्वतंत्र भारत के द्वितीय गवर्नर जनरल और प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल थे। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली किस अधिनियम के अंतर्गत लागू की गई थी? तो दोस्तों प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली लागू की गई थी 1919 अधिनियम के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं, किसने 1921 में पहली बार पूर्ण स्वतंत्रता की मांग को उठाया था? तो दोस्तों 1921 में पहली बार पूर्ण स्वतंत्रता की मांग को उठाया था मौलाना हसरत मोहानी ने। अगला प्रश्न देखते हैं, महात्मा गांधी ने अपनी निम्न पुस्तकों में से किसमें ब्रिटिश पार्लियामेंट को बांझ और वेश्या कहा है? तो दोस्तों वह पुस्तक है हिंद स्वराज में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नांकित युग्मों में से किसका सुमेलित नहीं है? तो दोस्तों जो सुमेलित नहीं है वह है ऑप्शन बी लिपुलेख उत्तर प्रदेश, जो कि गलत दिया गया है। लिपुलेख दर्रा जो कि उत्तराखंड राज्य में स्थित है। बाकी सभी सही दिए गए हैं। जो जिला जम्मू कश्मीर में है, नाथुला पास सिक्किम में है तथा शिपकी ला हिमाचल प्रदेश में है। अगला प्रश्न देखते हैं, तिब्बत में उत्पत्ति पाने वाली ब्रह्मपुत्र, इरावती और मेकांग नदियां अपने ऊपरी पाटों में संकीर्ण और समांतर पर्वत श्रेणियों से होकर प्रवाहित होती है। इन नदियों में ब्रह्मपुत्र भारत में प्रविष्ट होने से ठीक पहले अपने प्रवाह में एक यू टर्न लेती है। यह यू टर्न क्यों बनता है? तो दोस्तों यह यू टर्न इसलिए बनता है क्योंकि भूवैज्ञानिकों तरुण हिमालय के असंज्ञेय नमन के कारण।
अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय मानसून मौसमी विस्थापन से इंगित है, जिसका कारण है। तो दोस्तों भारतीय मानसून मौसमी विस्थापन से इंगित है, जिसका कारण है स्थल तथा समुद्र का विभेदित तापन। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ड्रिप सिंचाई पद्धति के प्रयोग का लाभ है? तो दोस्तों ड्रिप सिंचाई पद्धति का लाभ है मृदा अपरदन में कमी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में मंडल बांध परियोजना की नींव किस नदी पर बनाने के लिए रखी थी? तो दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में मंडल बांध परियोजना की नींव उत्तरी कोयल नदी पर रखी थी। ऑप्शन डी हो जाएगा सही। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 5 जनवरी 2019 ईस्वी को झारखंड के पलामू जिले में उत्तरी कोयल नदी पर मंडल बांध परियोजना की नींव रखी थी। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में ज्वारीय ऊर्जा की सर्वाधिक संभावनाएं कहाँ पर है? तो दोस्तों भारत में ज्वारीय ऊर्जा की सर्वाधिक संभावनाएं हैं भावनगर गुजरात में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारतीय हीरा संस्थान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों भारतीय हीरा संस्थान स्थित है सूरत में और इसकी स्थापना की गई थी 1978 ईस्वी में। अगला प्रश्न देखते हैं, सेवराय पहाड़ियाँ कहाँ अवस्थित है? तो दोस्तों सेवराय पहाड़ियाँ तमिलनाडु राज्य में अवस्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी कहाँ पर है? तो दोस्तों सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी चंद्रमा पर है। ऑप्शन डी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, विश्व की सर्वाधिक लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है?
तो दोस्तों, विश्व की सर्वाधिक लंबी पर्वत श्रृंखला है एंडीज। एंडीज पर्वत श्रृंखला जो कि दक्षिण अमेरिका में है और इसकी लंबाई है सात हज़ार किलोमीटर। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, साक्षरता दर की गणना के लिए आयु सीमा कितनी है? तो दोस्तों, साक्षरता दर की गणना के लिए आयु सीमा है सात वर्ष से ऊपर। भारत में साक्षरता दर की गणना के लिए आयु सीमा सात वर्ष से ऊपर है, अर्थात जीरो से सात वर्ष तक की गणना साक्षरता दर के आकलन हेतु नहीं की जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सी है? तो दोस्तों, विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है लेक सुपीरियर। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील सुपीरियर झील है, जो कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका के मध्य स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, संचार उपग्रह वायुमंडल के किस स्तर में अवस्थित किए जाते हैं? तो दोस्तों, संचार उपग्रह वायुमंडल के बहिर्मंडल में अवस्थित किए जाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किस नगर में भूमध्यसागरीय जलवायु नहीं पाई जाती है? तो दोस्तों, भूमध्यसागरीय जलवायु नहीं पाई जाती है न्यूयॉर्क में, जबकि लॉस एंजल्स में, रोम में तथा केपटाउन में, यह तीनों नगर में दोस्तों भूमध्यसागरीय जलवायु पाई जाती है। भूमध्यसागरीय जलवायु का विस्तार भूमध्य रेखा के दोनों ओर 35 डिग्री से लेकर 40 डिग्री अक्षांशों के बीच महाद्वीपीय के पश्चिम भागों में पाया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, यूरेनियम का सर्वाधिक भंडार किस देश में है? तो दोस्तों, यूरेनियम का सर्वाधिक भंडार है ऑस्ट्रेलिया में। दोस्तों, आगे 10 क्वेश्चन मैथ के दिए गए हैं, जिनको भी बनाना हो तो वह वीडियो पॉज करके बना सकते हैं। मैं सभी का आंसर बता देता हूं। तो दोस्तों, इक्यावन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।
बावन का आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी। तिरपन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। चौवन का आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी। पचपन का आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए। छप्पन का आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी। संतावन का आंसर होगा ऑप्शन डी। अंठावन का आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी। उनसठ का आंसर होगा ऑप्शन बी। साठ का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। निम्नलिखित एसआई यूनिटों में से कौन सी सही सुमेलित नहीं है? तो दोस्तों जो सुमेलित नहीं है वह है ऑप्शन डी, दाब डाइन, जो कि गलत दिया गया है। दाब का एसआई मात्रक होता है दोस्तों न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर, जिसे अब पास्कल कहते हैं। दाब एक अदिश राशि है। बाकी सभी सही दिए गए दोस्तों। कार्य का जूल होता है, द्रव्यमान का किलोग्राम और बल का न्यूटन। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सुमेलित कीजिए। आपको इसमें मिलान करना है दोस्तों। तो दोस्तों ए का मिलान हो जाएगा दोस्तों दो से, भूकंप का सिस्मोग्राफ से। बी का मिलान हो जाएगा दोस्तों तीन से, ऊंचाई को हम लोग अल्टीमीटर से मापते हैं। सी का मिलान हो जाएगा दोस्तों ए से, विद्युत धारा का आमीटर से। और डी का मिलान होगा दोस्तों चार से, प्रतिरोध का ओम से। इस प्रकार ऑप्शन ए हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, पीसा की झुकी हुई मीनार गिर नहीं जाती है क्योंकि? तो दोस्तों पीसा की झुकी हुई मीनार गिर नहीं जाती है क्योंकि गुरुत्व केंद्र से जाने वाली ऊर्ध्वाधर लाइन तल के अंदर रहती है।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कड़े जाड़े में झील की सतह हिमशीतित हो जाती है किंतु उसके तल में जल द्रव अवस्था में बना रहता है, यह किस कारण से होता है दोस्तों? तो दोस्तों यह होता है जल की सघनता चार डिग्री सेल्सियस पर अधिकतम होती है। ऑप्शन सी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कार में पीछे के यातायात के दृश्यावलोकन के लिए किस प्रकार के शीशे का प्रयोग होता है? तो दोस्तों कार में पीछे के यातायात के दृश्यावलोकन के लिए उत्तल दर्पण का प्रयोग होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, स्पष्ट रूप से प्रतिध्वनि सुनने के लिए परावर्तित सतह और सुनने वाले के मध्य कम से कम दूरी जो होनी चाहिए वह कौन सी है? तो दोस्तों वह है 16.5 मीटर। स्पष्ट रूप से प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक सतह के बीच न्यूनतम दूरी 16.5 मीटर होनी चाहिए। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, मनुष्य की श्रव्यता की सीमा क्या है? तो दोस्तों मनुष्य की श्रव्यता की सीमा है 20 हर्ट्ज से लेकर बीस हजार हर्ट्ज के बीच। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, साइबर लॉ की शब्दावली में डॉस का अर्थ क्या होता है? तो दोस्तों डॉस का अर्थ होता है डिनाइल ऑफ सर्विस। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत के उपग्रह प्रमोचित करने वाले वाहनों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है? तो दोस्तों जो कथन सही है वह है ऑप्शन ए, पीएसएलवी द्वारा वे उपग्रह प्रमोचित किए जाते हैं जो पृथ्वी के संसाधनों के मॉनिटरिंग में उपयोगी हैं, जबकि जीएसएलवी को मुख्यतः संचार उपग्रहों को प्रमोचित करने के लिए अभिकल्पित किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, परिधेय प्रौद्योगिकी यानी कि वियरेबल टेक्नोलॉजी के संदर्भ में परिधेय उपकरणों द्वारा निम्नलिखित में से कौन से कार्य नहीं किया जा सकता है?
तो दोस्तों परिधेय प्रौद्योगिकी यानी कि वेरिएबल टेक्नोलॉजी के संदर्भ में परिधेय उपकरणों द्वारा जो कार्य नहीं किया जा सकता है वह है कैंसर का पता। जबकि श्रवण दोषयुक्त व्यक्ति की सहायता, किसी व्यक्ति का निद्रा मॉनिटर और किसी व्यक्ति का अवस्थान यानी कि लोकेशन निर्धारण, यह तीनों कार्य दोस्तों परिधेय उपकरणों द्वारा किए जा सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, परमाणुीय नाभिक किसने खोजा था? तो दोस्तों परमाणुीय नाभिक खोजा था रदरफोर्ड ने। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सूची एक को सूची दो से आपको मिलान करना है। तो दोस्तों ए का मिलान हो जाएगा दोस्तों दो से, भंजन का पेट्रोलियम से, बी का मिलान हो जाएगा दोस्तों तीन से, परागलन का तांबा से, सी का मिलान हो जाएगा दोस्तों चार से, हाइड्रोजनीकरण का खाद वसा से, और डी का मिलान होगा दोस्तों एक से, वल्कनीकरण का रबर से। इस प्रकार ऑप्शन बी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें एवं नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चयन कीजिए। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कैल्शियम सल्फेट की उपस्थिति जल को कठोर बना देती है एवं वह उपयोग योग्य नहीं रहता है। ऑप्शन ए हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस एक को स्ट्रेंजर गैस भी कहते हैं? तो दोस्तों स्ट्रेंजर गैस कहते हैं जीनॉन को। अगला प्रश्न देखते हैं, धोने के सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? तो दोस्तों धोने के सोडा का रासायनिक सूत्र है Na2CO3। धोने के सोडा या वॉशिंग सोडा सोडियम कार्बोनेट कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, अंगूर में प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाला ऑर्गेनिक अम्ल कौन सा है? तो दोस्तों अंगूर में प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाला ऑर्गेनिक अम्ल है टार्टरिक अम्ल।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित जीवाश्म ईंधनों में से कौन स्वच्छतम ईंधन है? तो दोस्तों स्वच्छतम ईंधन है प्राकृतिक गैस। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कार्बनिक खाद हमारे लिए बेहतर माने जाते हैं क्योंकि वे क्योंकि वे बिना कृत्रिम खादों एवं कीटनाशकों के उपयोग किए उगाए जाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो दोस्तों जो सुमेलित नहीं है वो है option C silver electric bulb, जो कि गलत दिया गया है। इलेक्ट्रॉनिक बल्ब में टंगस्टन का उपयोग किया जाता है। बाकी सभी सही दिए गए हैं दोस्तों। मैग्नीशियम आतिशबाजी में प्रयोग होता है, यूरेनियम परमाणु बम में प्रयोग होता है और जिंक गैल्वनीकरण में प्रयोग होता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सूची एक को सूची दो से आपको मिलान करना है। तो दोस्तों ए का मिलान होगा दो से, पोटेशियम ब्रोमाइड का प्रयोग जो कि फोटोग्राफी में किया जाता है। बी का मिलान होगा दोस्तों चार से, पोटेशियम नाइट्रेट का प्रयोग बारूद में किया जाता है। सी का मिलान होगा दोस्तों एक से, पोटेशियम सल्फेट का प्रयोग उर्वरक में किया जाता है। और डी का मिलान हो जाएगा दोस्तों तीन से, मोनोपोटेशियम टार्ट्रेट का प्रयोग बेकरी में किया जाता है। इस प्रकार ऑप्शन ए हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, डायनासोर थे। तो दोस्तों डायनासोर थे मेसोजोइक सरीसृप। अगला प्रश्न देखते हैं, खमीर एक उदाहरण है। तो दोस्तों खमीर एक उदाहरण है कवक का। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिका बनती है? तो दोस्तों लसिका कोशिकाएं बनती है तिल्ली में। अगला प्रश्न देखते हैं, स्टार्च को जल अपघटन से ग्लूकोज बनाने वाला एंजाइम कौन सा है?
तो दोस्तों, स्टार्च को जल अपघटन से ग्लूकोज बनाने वाला एंजाइम है इमाइलेज। ऑप्शन बी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कोलेकैल्सीफेरॉल रासायनिक यौगिक का समान नाम क्या है? तो दोस्तों, कोलेकैल्सीफेरॉल रासायनिक यौगिक का समान नाम है विटामिन डी का। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, इकोसिस्टम के संबंध में निम्न में से क्या सत्य है? तो दोस्तों, इकोसिस्टम के संबंध में जो सत्य है वह है ऑप्शन सी, उत्पादक प्राथमिक उपभोक्ता से अधिक होती है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, डीपीटी का टीका निम्नलिखित में से किसे सुरक्षा हेतु दिया जाता है? तो दोस्तों, डीपीटी का टीका डिप्थीरिया, कुकर खांसी तथा टेटनस के सुरक्षा हेतु दिया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, एड्स विषाणु के लिए सबसे ज़्यादा आजमाई गई दवा कौन सी है? तो दोस्तों, एड्स विषाणु के लिए सबसे ज़्यादा आजमाई गई दवा है जीडोवुडिन। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, मानव शरीर की आंतरिक संरचना के अवलोकन के लिए प्रयोग में आने वाली परिकल्पित टोमोग्राफी के लिए निम्नलिखित में से कौन सी प्रयोग में लाई जाती है? तो दोस्तों, टोमोग्राफी में एक्स किरणें प्रयोग में लाई जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारतीय संविधान में अन्य देशों के संविधान से कुछ विशेषताओं को लिया गया है। किस देश का राज्य का नीति निर्देशक तत्व के निर्माण में योगदान है? तो दोस्तों, राज्य के नीति निर्देशक तत्व में योगदान है आयरलैंड का। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, समाजवादी तथा धर्मनिरपेक्ष शब्द संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित किए गए हैं।
तो दोस्तों, समाजवादी तथा धर्मनिरपेक्ष शब्द संविधान की प्रस्तावना में जोड़े गए हैं बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य की राजधानी का नाम स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद अभी तक नहीं बदला गया है? तो दोस्तों, आंध्र प्रदेश की राजधानी का नाम स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद अभी तक नहीं बदला गया है। आंध्र प्रदेश की राज्य की राजधानी हैदराबाद का नाम स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद अभी तक नहीं बदला गया है। हालांकि तेलंगाना के गठन के बाद दोनों की संयुक्त राजधानी अगले दस वर्षों तक हैदराबाद ही रहेगी। इसके बाद आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती होगी। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में रहने वाले ब्रिटिश नागरिक दावा नहीं कर सकता है। तो दोस्तों, भारत में रहने वाले ब्रिटिश नागरिक दावा नहीं कर सकता है व्यापार और व्यवसाय की स्वतंत्रता के अधिकार का। भारत में रहने वाले ब्रिटिश नागरिक व्यापार और व्यवसाय की स्वतंत्रता के अधिकार का दावा नहीं कर सकता है। इस अधिकार का उल्लेख अनुच्छेद अनुच्छेद उन्नीस एक का छः में दिया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, और राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में निम्न में से किसके बारे में संविधान शांत है? तो दोस्तों, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में प्रौढ़ शिक्षा के बारे में संविधान शांत है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में से निम्न में से प्रौढ़ शिक्षा के बारे में संविधान मौन है। इनमें से कर्मकारों की निर्वाह मजदूरी अनुच्छेद तैंतालीस में दिया गया है। गरीबों को निःशुल्क विधि सहायता अनुच्छेद उनचालीस का क में दिया गया है। बालकों की प्रारंभिक शिक्षा जब तक छः वर्ष की आयु न प्राप्त कर ले, और यह अनुच्छेद पैंतालीस में दिया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, राष्ट्रपति के निर्वाचन में राज्य का मुख्यमंत्री मतदान करने के लिए पात्र नहीं होता है यदि यदि वह राज्य विधानमंडल में उच्च सदन का सदस्य हो। राष्ट्रपति के निर्वाचन में राज्य का मुख्यमंत्री मतदान करने के लिए पात्र नहीं होगा यदि वह राज्य विधानमंडल के उच्च सदन का सदस्य हो। चूँकि विधानमंडल के उच्च सदन यानी कि विधान परिषद के सदस्य राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल के सदस्य नहीं होते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा कथन असत्य है? तो दोस्तों जो कथन असत्य है वह है ऑप्शन सी, उपराष्ट्रपति का चुनाव भारत का राष्ट्रपति करता है, जो कि गलत दिया गया है। उपराष्ट्रपति के निर्वाचन विधियों का उल्लेख अनुच्छेद छियासठ में किया गया है। इनके निर्वाचक मंडल में संसद के दोनों सदनों के सदस्य होते हैं। इसका निर्वाचन भी आनुपातिक प्रतिनिधि प्रणाली के अनुसार होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रधानमंत्री बनने से पूर्व किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री नहीं रहे थे? तो दोस्तों भारत के प्रधानमंत्री बनने से पूर्व किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री नहीं रहे थे, वह है चंद्रशेखर। ऑप्शन डी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, राज्यसभा किसी धन विधेयक में सारभूत संशोधन करती है तो तत्पश्चात क्या होगा? तो दोस्तों राज्यसभा किसी धन विधेयक में सारभूत संशोधन करती है तो तत्पश्चात होगा लोकसभा राज्यसभा की अनुशंसाओं को स्वीकार करे या अस्वीकार करे, इस विधेयक पर आगे कार्रवाई कर सकती है। अगला प्रश्न देखते हैं, मैंने भारत के संविधान के प्रति सच्चा विश्वास और सच्ची निष्ठा रखूंगा, डैश भारत की संप्रभुता और अखंडता को बनाए रखूंगा, डैश अपने पद के कर्तव्यों का निर्वहन करूंगा, संविधान और कानून का रक्षा करूंगा, यह शपथ ली जाती है। तो दोस्तों यह शपथ ली जाती है भारत के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, राज्य की विधानसभा के सत्रावसान का आदेश किसके द्वारा दिया जाता है? तो दोस्तों, राज्य की विधानसभा के सत्रावसान का आदेश राज्यपाल के द्वारा दिया जाता है। राष्ट्रपति के समान राज्यपाल भी राज्य की विधानसभा का सत्रावसान व विघटन कर सकता है। अनुच्छेद 174 में यह प्रावधान किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसके मामले उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय दोनों की अधिकारिता में आते हैं? तो दोस्तों, वह मामला है मूल अधिकारों का संरक्षण। मूल अधिकारों का संरक्षण उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय दोनों की अधिकारिता में आते हैं। मूल अधिकार के उल्लंघन की स्थिति में अनुच्छेद 32 के तहत सर्वोच्च न्यायालय तथा अनुच्छेद 226 के तहत उच्च न्यायालय रिट जारी कर सकती है। अगला प्रश्न देखते हैं, वोहरा समिति डैश के अध्ययन के लिए बनाई गई थी। तो दोस्तों, वोहरा समिति बनाई गई थी राजनेताओं तथा अपराधियों की सांठगांठ के लिए और इसका गठन किया गया था उन्नीस सौ तिरानवे में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा बलूचिस्तान की है किंतु भाषा शास्त्रीय दृष्टि से द्रविड़ परिवार की है? तो दोस्तों, वह भाषा है ब्राहुई। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में किस तरह की कर प्रणाली पाई जाती है? तो दोस्तों, भारत में अधोगामी कर प्रणाली पाई जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सार्क का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों, सार्क का मुख्यालय है काठमांडू में। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक के पहले भारतीय मूल के गवर्नर जनरल कौन थे?
तो दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक के पहले भारतीय मूल के गवर्नर जनरल थे सी डी देशमुख। भारतीय रिजर्व बैंक के पहले भारतीय मूल के governor general C D Deshmukh थे, जबकि प्रथम गवर्नर जनरल ओसबॉर्न स्मिथ थे, जो कि एक अंग्रेज थे। अगला प्रश्न देखते हैं, किस भारतीय राज्य में फेनी शराब को पैदा किया जाता है? तो दोस्तों, फेनी शराब पैदा किया जाता है गोवा में। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प संक्रमणशील अर्थव्यवस्था है? तो दोस्तों, संक्रमणशील अर्थव्यवस्था है पहली दुनिया के देश। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में किस देश ने मृत्युदंड को समाप्त कर दिया है? तो दोस्तों, वह देश है कजाकिस्तान, जिसने कि मृत्युदंड को समाप्त कर दिया है। अगला प्रश्न देखते हैं, केंद्रीय बजट 2021-22 में डबल टैक्स सिस्टम से किन लोगों को छूट दी जा रही है? तो दोस्तों, केंद्रीय बजट 2021-22 में डबल टैक्स सिस्टम में छूट दी जा रही है अप्रवासी भारतीयों को, यानी कि एनआरआई को। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में किस राज्य सरकार ने गरीबों और निराश्रितों के लिए रियायती पका हुआ भोजन उपलब्ध कराने हेतु माँ कैंटीन का शुभारंभ किया है? तो दोस्तों, माँ कैंटीन का शुभारंभ किया गया है पश्चिम बंगाल में। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में खबरों में रही कसाई नदी किस देश में स्थित है? तो दोस्तों, कसाई नदी स्थित है कांगो देश में। अगला प्रश्न देखते हैं, सामिया सुलुहु हसन किस पूर्वी अफ्रीकी देश की पहली महिला राष्ट्रपति बन गई है? तो दोस्तों, सामिया सुलुहु हसन तंजानिया देश की पहली राष्ट्रपति बन गई है। अगला प्रश्न देखते हैं, वैश्विक लैंगिक भेद अनुपात रिपोर्ट 2021 में एक सौ छप्पन देशों की सूची में भारत 28 पायदान फिसलकर कितने स्थान पर पहुंच गया है?
तो दोस्तों, वैश्विक लैंगिक भेद अनुपात रिपोर्ट 2021 में एक सौ छप्पन देशों की सूची में भारत 28 पायदान फिसल कर 140वें स्थान पर पहुँच गया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक के लिए ऑस्कर जीतने वाली पहली अश्वेत महिला कौन बन गई है? तो दोस्तों, ऑस्कर जीतने वाली पहली अश्वेत महिला बन गई है कलो झाओ। अगला प्रश्न देखते हैं, तमिलनाडु के नए मुख्यमंत्री के रूप में निम्न में से किसने शपथ ली है? तो दोस्तों, तमिलनाडु के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है एम के स्टालिन। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने किस साल में चंद्रमा पर पहली मोबाइल रोबोट भेजने की घोषणा की है? तो दोस्तों, नासा ने 2023 तक चंद्रमा पर पहली मोबाइल रोबोट भेजने की घोषणा की है। अगला प्रश्न देखते हैं, नौसेना के हाइड्रोग्राफिक सर्वेक्षण वाले निम्न में से किस जहाज को 40 वर्ष की सेवा के बाद रिटायर कर दिया गया है? तो दोस्तों, वह जहाज का नाम है आईएनएस संध्याक। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में किस अफ्रीकी देश ने एक हज़ार अंठानवे कैरेट के दुनिया के तीसरे सबसे बड़े डायमंड की खोज की गई है? तो दोस्तों, वह अफ्रीकी देश है बोत्सवाना, जहां की एक हज़ार अंठानवे कैरेट की दुनिया के तीसरे सबसे बड़े डायमंड की खोज की गई है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में दक्षिण अफ्रीका के किस पूर्व राष्ट्रपति को अदालत की अवमानना के लिए पंद्रह माह जेल की सजा सुनाई गई है? तो दोस्तों, दक्षिण अफ्रीका के वह राष्ट्रपति का नाम है जैकब जुमा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय सेना ने कश्मीर में एक शूटिंग रेंज का नाम निम्नलिखित में से किस बॉलीवुड अभिनेत्री के नाम पर रखने की घोषणा की है?
तो दोस्तों, वह अभिनेत्री का नाम है विद्या बालन। विद्या बालन के नाम पर एक शूटिंग रेंज का नाम रखने की घोषणा की गई है। अगला प्रश्न देखते हैं। हरियाणा के किस शहर में देश का पहला अनाज एटीएम खोला गया है? तो दोस्तों, देश का पहला अनाज एटीएम खोला गया है गुरुग्राम, हरियाणा में। अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने बांस औद्योगिक पार्क की आधारशिला रखी है? तो दोस्तों, बांस औद्योगिक पार्क की आधारशिला रखी गई है असम राज्य में। अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में भारत के लिए किस महिला मुक्केबाज ने अपने पहले ही ओलंपिक में कांस्य पदक जीत लिया है? तो दोस्तों, भारत के लवलीना बोरगोहेन ने अपने पहले ही ओलंपिक में कांस्य पदक जीत लिया है। अगला प्रश्न देखते हैं। ब्रिटिश कंपनी हाउसे फ्रेश द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट के मुताबिक वर्ष 2020 में दुनिया भर में सबसे प्रदूषित देश निम्न में से कौन सा था? तो दोस्तों, सबसे प्रदूषित देश था बांग्लादेश। ऑप्शन सी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, विश्व फोटोग्राफी दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों, विश्व फोटोग्राफी दिवस मनाया जाता है 19 अगस्त को। अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में बिहार सरकार ने किस वर्ग के बच्चों को डिजिटल पढ़ाई के लिए सरकारी टैब या अन्य गैजेट देने का फैसला किया है? तो दोस्तों, बिहार सरकार ने नौवीं से बारहवीं तक वर्ग के बच्चों को डिजिटल पढ़ाई के लिए सरकारी टैब या अन्य गैजेट देने का फैसला किया है। अगला प्रश्न देखते हैं। अनफिनिश्ड ए मेमायर किसने लिखी है?
तो दोस्तों, अनफिनिश ए मेमायर लिखी गई है प्रियंका चोपड़ा जोनस के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं, चकमा संगठनों ने किस राज्य से चकमा और हाजोंग समुदाय के साठ हजार लोगों के प्रस्तावित निर्वासन का विरोध किया है? तो दोस्तों, वह राज्य है अरुणाचल प्रदेश। चकमा संगठनों ने अरुणाचल प्रदेश से चकमा और हाजोंग समुदाय के साठ हजार लोगों के प्रस्तावित निर्वासन का विरोध किया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, टोक्यो ओलंपिक में निम्नलिखित में से किस स्पर्धा में भारत ने एक भी पदक नहीं जीता है? तो दोस्तों, टोक्यो ओलंपिक में निशानेबाजी स्पर्धा में भारत ने एक भी पदक नहीं जीता है। भारत ने टोक्यो ओलंपिक में वेट लिफ्टिंग में एक, कुश्ती में दो, जैवलिन थ्रो में एक, बॉक्सिंग में एक, हॉकी में एक तथा बैडमिंटन में एक पदक जीतकर कुल सात पदक जीते। भारतीय दल निशानेबाजी में एक भी पदक नहीं जीते थे। अगला प्रश्न देखते हैं, बिहार की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना कौन सी है? तो दोस्तों, बिहार की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना है गंडक नदी परियोजना। गंडक परियोजना यह बिहार और उत्तर प्रदेश की संयुक्त नदी घाटी परियोजना है। अगला प्रश्न देखते हैं, लोकनायक जयप्रकाश नारायण को भारत रत्न कब मिला था? तो दोस्तों, लोकनायक जयप्रकाश नारायण को भारत रत्न मिला था उन्नीस सौ निन्यानवे में। अगला प्रश्न देखते हैं, देश में वित्तीय आपातकाल की घोषणा कौन कर सकता है? तो दोस्तों, देश में वित्तीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है भारत के राष्ट्रपति। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में बिहार के किस स्थान पर सड़क अनुसंधान केंद्र बनाने की घोषणा की गई है? तो दोस्तों, बिहार के मोकामा स्थान पर सड़क अनुसंधान केंद्र बनाने की घोषणा की गई है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में शिक्षक को किस कक्षा तक मातृभाषा, स्थानीय या क्षेत्रीय भाषा में पाठ पढ़ाने पर बल दिया गया है?
तो दोस्तों, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में शिक्षक को कक्षा पाँच तक मातृभाषा, स्थानीय या क्षेत्रीय भाषा में पाठ पढ़ाने पर बल दिया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने निम्न में से किसे मणिपुर का नया राज्यपाल नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों, मणिपुर का नया राज्यपाल नियुक्त किया गया है ला गणेशन को। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, केंद्र सरकार ने कितने लाख करोड़ रुपए के नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन की घोषणा किया है? तो दोस्तों, केंद्र सरकार ने छः लाख रुपए करोड़ के नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन की घोषणा की है। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में किस देश को अगले दो ओलंपिक या अगले दो साल के लिए किसी भी विश्व चैंपियनशिप में अपने नाम, ध्वज और राष्ट्रगान का उपयोग करने से प्रतिबंधित कर दिया गया है? तो दोस्तों, वह देश है रूस। अगला प्रश्न देखते हैं, राजकीय आय के प्रमुख क्षेत्रों में से किस क्षेत्र के हिस्से में लगातार गिरावट दर्ज की गई है? तो दोस्तों, राजकीय आय के प्रमुख क्षेत्रों में से प्राथमिक क्षेत्र में लगातार गिरावट दर्ज की गई है। अगला प्रश्न देखते हैं, वर्ष 2019-20 में सकल राज्य घरेलू उत्पाद जीएसडीपी में कृषि और सहवर्ती क्षेत्र का हिस्सा क्या थी? तो दोस्तों, वर्ष 2019-20 में सकल राज्य घरेलू उत्पाद में कृषि और सहवर्ती क्षेत्र में हिस्सा थी 18.7 परसेंट। अगला प्रश्न देखते हैं, एलपीजी उपभोक्ताओं के मामले में बिहार का सबसे पिछड़ा जिला क्रम निम्न में से कौन सा है? तो दोस्तों, एलपीजी उपभोक्ताओं के मामले में बिहार का सबसे पिछड़ा जिला क्रम के अनुसार है बांका, फिर अररिया और फिर किशनगंज। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में बिहार के किस जिले में पर्यावरण की जानकारी देने के लिए एक कॉल सेंटर की स्थापना की गई है?
तो दोस्तों, बिहार के पटना जिले में पर्यावरण की जानकारी देने के लिए एक कॉल सेंटर की स्थापना की गई है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बिहार के किस जिले की सीमा नेपाल से लगने वाले जिलों में सर्वाधिक लंबी है? तो दोस्तों, पश्चिमी चंपारण जिले की सीमा नेपाल से लगने वाली बिहार के सभी जिलों में लंबी है। अगला प्रश्न देखते हैं, बिहार में चाय की खेती सर्वप्रथम कहाँ शुरू की गई थी? तो दोस्तों, बिहार में चाय की खेती सर्वप्रथम शुरू की गई थी किशनगंज में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सोन नदी बिहार में प्रवेश करती है। तो दोस्तों, सोन नदी बिहार में प्रवेश करती है रोहतास जिले में। सोन नदी गंगा में दाहिने ओर से मिलने वाली प्रमुख नदी है। इस नदी का उद्गम अमरकंटक से होता है। यह रोहतास जिले में बिहार में प्रवेश करती है। अगला प्रश्न देखते हैं, ब्रह्मगिरी राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में है? तो दोस्तों, ब्रह्मगिरी राष्ट्रीय उद्यान स्थित है कर्नाटक राज्य में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कुश्ती खेल को वर्ष 2032 तक गोद लेने का फैसला किया है? तो दोस्तों, वह राज्य है उत्तर प्रदेश, जिसने कि कुश्ती खेल को वर्ष 2032 तक गोद लेने का फैसला किया है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा कथन स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के बारे में सही नहीं है? तो दोस्तों, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के बारे में जो कथन सही नहीं है वह है वह है ऑप्शन बी। वह कथन दोस्तों ऑप्शन बी है, इसकी ऊंचाई स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी के बराबर है। तो दोस्तों, यह कथन गलत दिया गया है। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी गुजरात के नर्मदा जिले में स्थित है और यह दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है, जिसे 31 अक्टूबर 2018 को राष्ट्र को समर्पित किया गया था। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की ऊंचाई लगभग एक सौ बिरासी मीटर, जबकि स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी की ऊंचाई केवल तिरानवे मीटर है।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, अभी हाल ही में गुजरात के कच्छ में स्थित धोलावीरा शहर को यूनेस्को ने विश्व विरासत सूची में नाम जारी किया है। विश्व विरासत सूची में शामिल होने वाला कितना भारतीय स्थान है? तो दोस्तों धोलावीरा शहर जो कि विरासत सूची में शामिल होने वाला चालीसवां भारतीय स्थान है। अगला और अंतिम प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत के वर्तमान नागरिक उड्डयन मंत्री कौन है? तो दोस्तों भारत के वर्तमान नागरिक उड्डयन मंत्री है ज्योतिरादित्य सिंधिया। Thank you.